हेलो एब्रिवन स्वागत है आप सबों का मेरे एजुकेशनल चैनल में काफी दिनों के बाद एजुकेशनल चैनल पे आई हूँ क्यूंकि त्योहारों का मौसम था आप सभी उसमें मश्वूल थे उसके पहले एक्जाम्स चल रहे थे तो अब एक्जाम्स भी खतम हो गए और सारे पर्व त्योहार भी खतम हो गए दिवाली भाई दूज चट सब आप लोगों ने मनाया होगा है ना लेकिन त्योहारों की खुमारी अभी बाकी है वो चट का जो गाना है ना वो अभी भी कानों में गूंज रहे है काच ही बासे की बहंगिया बहंगीले चेकते जाए बहंगीले चेकते जाए लेकिन अब इस खुमारी को तोड़ना है और वापस से अपने पढ़ाई के शेतर में गुसना है और इसलिए आज फिर से मैं क्लास 6 से स्टार्ट कर रही हूँ क्लास 6 के हिस्ट्री हम पढ़ेंगे लेकिन मैं सोचती हूँ कि आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाओ छोटी सी कहानी है किस्सा गौत्मी की किस्सा गौत्मी एक समय में एक स्त्री थी एक महिला थी, एक लेडी थी उसका नाम किस्सा गौत्मी था और ऐसा हुआ उसके साथ कि उसके गोध में एक छोटा बच्चा था जिसके डेथ हो चुकी थी तो एक मा के लिए बहुत ही तकलीफ का विशय होता है कि उसके रहते वे उसका बच्चा गुजर जाए वो काफी दुखी थी बहुत रो रही थी बहुत रो रही थी तब तक उधर से जा रहे एक द्यालू व्यक्ति की नजर उस पे पड़ी उसने कहा कि क्या बात है तुम क्यूं रो रही हो आप क्यूं रो रही है इतना तो उसने कहा कि मेरा चोटा सा बच्चा है वो एक्सपायर कर गया उसकी मौत हो चुकी है उसकी मृत हो चुकी है और इसले वो छट पटा रही थी बिलकुल एक मा की क्या दशा हो सकती उसका चोट आप मेरे साथ चली, मैं आपको एक मुनी से मिलवाता हूँ, उसके बाद वो उन्हें लेकर आया महात्मा बुद्ध के पास, महात्मा बुद्ध को जब पता चला कि इस्तरी का छोटा सा बच्चा था, जिसके मृत्त्यू हो गई, और इसलिए वो बहुत बिलख रही है, बहु बुद्ध ने कहा ठीक है, ऐसा संभव है, बिल्कुल होगा ऐसा, बस आप ये कीजिए कि मुझे कहीं से, एक मुठी सरसो के दाने मुझे लाके दीजिए, तो मैं आपके बेटे को वापस कर दूगा, तो मैं आपके बेटे को जिन्दा कर दूगा, इस तरी बहुत खुशी ह बात थी कि ठीक, मातर एक मुठी सरसों के दाने देने से उसका बेटा जिवित हो सकता है, वो दौड के भागने लगे जैसे हैं वो दौडी, वैसे ही महात्मा बुधर ने उसे रोखा और कहा, जो कहा था उसी में add किया कि लेकिन वो सरसों के दाने उस घर से होने चाहिए जहाँ पे किसी की भी मृत्यू ना हुई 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 अब वो महिला गाउं गाउं घुमी दरदर भटकी सभी जगा गई हर जगा पे दाना मांगती थी कि ठीके मुझे सरसों का दाना दे दीजे ल और कोई सा घर उसे ऐसा नहीं मिला जहां किसी की भी मृत्यू नहीं हुई है तो सवाल ये उठता है कि ये कहानी मैं आपको क्यूं सुना रही हूं या महात्मा बुद्ध ने उसे ऐसा क्यूं कहा आखिर महात्मा बुद्ध उस इस्त्री को कौन से शिक्षा देना चाहते थ उनके दिमाग में इस तरह के सवाल आते थे, कि ये मृत्यू क्या है, ये दुख क्या है, मृत्यू के बाद क्या है, तो इनी सबसे रेलेटेड है आपका आज का चैप्टर, जिसका नाम है New Questions and Ideas, New Questions and Ideas में आखिर क्या खास बात है, क्या नया है इस चैप्टर में, तो पहले हम देखें कि ये इस चैप्टर जो आपका स्टार्ट होता है, ये अनगा की स्टोरी से स्टार्ट होता है, जिसमें अनगा जो है वो अपने स्कूल ट्रिप पे जा रही है, स्कूल की तरफ से कहीं पीशेर से बात करती है, और कहती है, कि बच्चों को जब आप यूपी लेके जा रहे हैं, वारणसी लेके जा रहे हैं, तो महात्मा बुद्ध के बारे में अवश्य बताईएगा, और सारनाथ जरूर घुमाईएगा उन्हें, ऐसा कहती है उसकी मा, तो सारनाथ में क्या थ सारनाथ किस चीज से जुड़ा हुआ है चलिए देखते हैं पहले तो यह जानिए कि जिस गौतम बुद्ध की मैंने बात के ही जो मैंने कहानी सुनाई महात्मा बुद्ध की उनके बच्पन का नाम सिध्धार्थ था गौतम नाम था ठीक है और माना जाता है कि वो बुद्धि में बहुत तरह के बदलाओ हो रहे थे उसमें क्या था rapid change हो रहे थे लोगों की life में बहुत तरह के changes हो रहे थे क्या हो रहा था आप इसके पहले के chapter में हम लोगों ने पढ़ा कि महाजन पदा था जन पदा से महाजन पदा और फिर महाजन पदा के जो kings थे वो बहुत ही strong ब उस समय कि बहुत से चिंतक थे, बहुत से महात्मा ऐसे थे, बहुत से मुनि ऐसे थे, जो जिंदगी के वास्तविक अर्थ को समझना चाहते थे, कि आखिर ये जिंदगी क्या है, ये जीवन क्या है, इस तरह के नय-णय प्रश्ण उनके दिमाग में आते थे, और इसी से related आप करते थे गण आपको ध्यान होगा कि मैंने जब आपको महाजन पदा बताया था तो आपको दो तरह के महाजन पदों के बारे में बताया था जिनमें से एक थे गण संग और दूसरा था राज संग और ये महात्मा बुद्ध जो थे वो एक गण से बिलॉंग करते थे जिसका न आखिर क्या तलाश थी उन्हें ग्यान की और ये ग्यान उन्हें प्राप्त हुआ बोध गया में बोधिवरिक्ष के नीचे अर्थात पीपल के पेड़ के नीचे बोध यानी ग्यान यानी इनलाइट्मेंट उन्हें जो इनलाइट्मेंट मिली वो पीपल के पेड़ के नीचे मिली जो बोध गया में है और उन्होंने जो अपना पहला उपदेश दिया वो उसी सारनात में दिया जिसके बारे में अंगा जो कि स्कूल ट्रिप पे जा रही थी अंगा की मम्मी ने टीचर को बोला था कि आप उत्तर प्रदेश लेके जा रहे हैं बच्चों को ट्रिप पे तो बुद्ध के बारे में जरूर बताईएगा और सारनात के बारे में जरूर बताईएगा जहां उन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया और बाकी की जिंदगी उन्होंने घूमते हुए जगा जगा घूमते हुए बिताई और उनका अंतिम समय कोसी नारा में बिता ज और तो enlightenment के बाद उन्होंने कुछ उपदेश दिये, वो उपदेश क्या है आईए हम discuss करते हैं, तो उन्होंने क्या teachings दी थी, इस teachings को हम जानते हैं, teachings मोंनों ने ये कहा, कि जो उपदेश थे उनकी उसकी बात हो रही है, कि life is full of suffering and unhappiness, यानि कि सर्व दुखम दुखम, यानि क हर जगह पे दुख है, हर चीज में दुख है, ऐसा उनका मानना था, तो फिर आखिर इस दुख की वज़ा क्या है, मान लीचे दुख है, तो दुख का कुछ कारण तो होना चाहिए, तो उनका मानना था, ये जो suffering है life में, या unhappiness है, इसके पीछे जो reason है, वो reason है, एक प्र और इस तरह करते करती, अनवरत चलते रहता है, इसे हम desire कहते हैं, ये desire जो होता है, ये कभी खत्म नहीं होता है, एक इक्षा पूर्ण होने के बाद, फिर से दूसरे के इक्षा, फिर उसके पूर्ण होने के बाद, फिर किसी तीसरे चीज के इक्षा, आप गौर करके देख देख लो अपने डेली लाइफ में छोटे-छोटे एक्जाम्पल से देख लो पैन खरीद के लिए फिर इक्षा होगी कि आरे हमारे पास रेड कलर का पैन होता तो अच्छा होता जब आप रेड कलर का पैन ले फिर इक्षा होगी कि भाई ग्रीन कलर का पैन होता तो अच्छा होता है इसलिए उनका ये कहना था कि सब कुछ जो दुख में नजर आता है हर चीज में जो कस्ट नजर आता है हर चीज में जो सफ्रिंग नजर आती है हर चीज में जो अन्हापिनिस फील होता है उसकी वजह क्या है उसकी वजह है डिजायर तो डिजायर को कैसे कंट्रोल किया चाहिए कि moderation में चलना चाहिए व्यक्ति को तो क्या होगा कि दुख भले ही पूरे कम ना हो लेकिन कुछ मात्रा में जरूर कम हो जाएंगे जब कि आप मध्यम मार्ग पे चलोगे तो तो मध्यम मार्ग जो है वो उनका एक बहुत ही एहम शिक्षा है इसके बाद देखते हैं कि उनका ये कहना था कि व्यक्ति को दयालू होना चाहिए उन्हें दूसरों की life की भी respect करनी चाहिए including animals यानि बौत धर्म यानि गौतम बुद्ध हमें अहिंशा का भी पार्ट पढ़ा एक्षन चाहिए वह अच्छा हो या बुरा हो यानि कर्म कर्म हम जिसको कहते हैं आप कह सकते हैं कि बौध का जो दर्शन का पक्षा बौध की जो फिलोसफी बुद्धिस्म फिलोसफी जिसको कहते हैं तो उसमें वह कर्म को भी मानते हैं और फिर पुनर जनम को भी मानते है से रिवर्थ को भी मानते हैं क्योंकि उनका नांना था कि जो कुछ भी हमारे एक्षन होते हैं अच्छा या बुरा तोुसका प्रभाव् gere हमें परिणाम हमें भूगतना औही पड़ता है चाहे हम इस जनम में माने चाहे इस जनम में भूखते या फिर हम अगले जनम में भूखते तो कहीं न कहीं हम देखेंगे तो बहुत धर्म की दार्शनिक पक्ष में वह कर्म और पुनरजन्म दोनों को ही मानते थे उन्होंने जितने भी उपदेश दिये वह सारे उपदेश वर्नाकुलर इस चीज को as it is मत सुईकार करो फॉर एक्जामपल कि जदी मैं कहूं कि यह पैन है ठीक है तो इसे as it is मत एकसेप्ट करो साथ ही उनका ये भी कहना था कि किसी भी चीज को as it is नहीं एकसेप्ट कीजे आप अपना खुद का एक थौट प्रसेस डवलप कीजे खुद उस अधिक अर्थ है समीप बैठना नजदीक आके बैठना approaching and sitting near यानि करीब आके बैठना तो करीब कौन किसके करीब आके बैठ रहे है तीचर्स के करीब स्टूडेंट्स बैठते थे और यह उपनिशद में जो आइडियाज है वो एक्चुली शिक्षक और छात्र के बीच जो conversation होता था उसी के रूप में है और बहुत बड़े बड़े आइडियाज जो है वो सिर्फ डायलोग्स के रूप में ही मिलते हैं तो यह उपनिशद में कई तरह के प्रशनों का उलेख होता है जैसा कि आपके chapter का नाम है new questions and ideas तो क्या थी नए सवाल उस समय के सर्फ गौतम ब जीवन क्या है ठीक है यह पुनरजन्म से संबंदित है कि जदी life after death है तो वो क्या है दूसरा सवाल है कि why sacrifices should be performed आपको ध्यान होगा मैंने बताया हुआ है पहली की क्लास में कि जो बहुत धर्म जो है वो दरसल ब्राह्मन धर्म के विरुद्विक्सित हुआ था और ब्राह्म कुछ सवाल ऐसे भी थे उस समय के thinkers के मन में कि आत्मा क्या है या फिर इंडिविजुल सोल हर वेक्ति के भीतर जो है कि आत्मा है यह आत्मा क्या है यह ब्रह्म क्या है आत्मा और ब्रह्म का क्या संबंद है और कुछ thinkers यह भी मानते थे कि आत्मा और ब्रह्म दोनों एक ही है तो इसके विशह में तो बहुत सारे doctrine है, आपके class में अभी फिलहाल ये नहीं है, इसलिए आप बस इतना जानिये कि आत्मा और ब्रह्म को बहुत सारे thinkers ये मानते थे, कि ये दरसल एक ही है, उपनिशत जो है वो later Vedic period के text है, कहने का मतलब आपको मैंने बताया था कि Vedic period जो था और उपनिशत जो है, वो उसी का एक एहम हिस्सा है, जिसमें इन सारे प्रशनों का उलेख है, जो कि उस समय के thinkers के दिमाग में उपस्ते थे, जीवन क्या है जदि जीवन है तो फिर आत्मा क्या है प्रमात्मा क्या है आत्मा-प्रमात्मा का समबंधी इस तरह के नए सवाल थे इसे नए आई डिया क्यों आपी अ से इकथा जो समय्विक्शित होना शुरु हुए थे तो आज यहें कि लास में यहीद格 कर भार मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में थांक यू सुदिंस